Prega news में c और t line का मतलब क्या होता है, आइए मैं आपको इस वीडियो में समझाता हूं। अब ये जो टेस्ट किट है इसको जब आप देखोगे तो इसके अंदर आपको दो खाने दिखते हैं। जो ये गोल वाला खाना है इसके बाहर आपको एस दिख रहा होगा। एस स्टैंड करता है सैंपल के लिए, मतलब कि आपको पेशाब की यूरिन की तीन बूंदें इस खाने के अंदर डालनी होती है, गोल वाले खाने के अंदर। फिर जैसे ही तीन बूंदें आप डालेंगे तो पेशाब फ्लो होता हुआ दूसरे खाने में आता है नीचे से, और इस खाने के बाहर आपको टी और सी दिख रहा होगा। टी स्टैंड करता है टेस्ट लाइन के लिए और सी स्टैंड करता है कंट्रोल लाइन के लिए। यहीं पर आपको रिजल्ट मिलेगा। टी और सी का मतलब क्या है, रिजल्ट कैसे देखना है वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। कई बारी लोग इन तीन लाइनों पर रिजल्ट देखते हैं जो कि गलत है। रिजल्ट आपको यहीं पर देखना है। अब हम लोग डायरेक्ट जो है लाइव टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास सैंपल है और जैसा मैंने आपको बताया कि बल्ब को दबाना है ऐसे पीछे से और सैंपल लेना है। जब सैंपल ले लेंगे तो आपको बहुत ज़रूरी काम एक ये करना है कि आपको टाइमर लगाना है और टाइमर आपको पाँच मिनट का लगाना है। मोबाइल में, घड़ी में, कहीं पर भी आप टाइमर लगाएं, क्योंकि पाँच मिनट के अंदर अंदर जो भी रिज़ल्ट मिलता है वो आपको वैलिड मिलता है। तो चलिए हमने टाइमर लगा लिया है और हम लोग सैंपल खाने में पेशाब की तीन बूंदें डालेंगे। तो वन टू थ्री, देखिए तीन बूंदें ज़रूरी हैं डालनी और तीन से कम नहीं होनी चाहिए। अगर आप ज़्यादा डालोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और पाँच मिनट के अंदर अंदर जो भी रिज़ल्ट मिलेगा वो आपको सही वैलिड रिज़ल्ट मिलेगा और पाँच मिनट के बाद का जो रिज़ल्ट है वो वैलिड नहीं होता है। तो अब मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ और पाँच मिनट का रिज़ल्ट मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज़ ये पाँच मिनट के बाद का कैसा रिज़ल्ट है आप देख सकते हो। तो गाइज़ लाइव टेस्ट देखने के बाद अब हम लोग समझते हैं कि टेस्ट किट में C और t line का मतलब क्या है और जो टेस्ट रिज़ल्ट है वो हम लोगों को कैसे समझना होता है। तो जो टेस्ट किट है मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि T का मतलब टेस्ट लाइन होता है और C का मतलब कंट्रोल लाइन होता है।
तो जब भी आप टेस्ट करोगे तो आपको कंट्रोल लाइन दिखनी चाहिए। अगर टेस्ट करने के बाद आपको कंट्रोल लाइन नज़र नहीं आती है तो इसका मतलब ये है कि जो टेस्ट है वो इनवैलिड है, आपने जो टेस्ट है वो गलत तरीके से किया है, या फिर जो ये टेस्ट किट है प्रेगा न्यूज़ ये ख़राब हो चुका था जिसको आपने टेस्ट के लिए यूज़ किया, या फिर जो आपने यूरिन सैंपल यूज़ किया है वो ख़राब हो चुका था। ऐसी कंडीशन में आपको दोबारा से टेस्ट करना होता है। फिर जब आप सही तरीके से टेस्ट करोगे तो आपको कंट्रोल लाइन नज़र आ जाएगी, और अगर कंट्रोल लाइन के साथ में टेस्ट लाइन भी आपको दिखाई दे रही है जो कि हमने लाइव टेस्ट में देखा, तो इसका मतलब ये है कि जो प्रेगनेंसी टेस्ट है ये पॉजिटिव है। और पॉजिटिव आने का मतलब ये होता है कि जिस भी फीमेल का ये यूरिन सैंपल है वो प्रेग्नेंट है। और अगर कंट्रोल लाइन के साथ जो टेस्ट लाइन है वो नहीं दिखाई देती तो ये इस बात को दर्शाता है कि जो हमारा टेस्ट है वो नेगेटिव है, जिसका मतलब प्रेगनेंसी नहीं है। कई बारी ऐसा भी होता है कि आपको कंट्रोल लाइन नज़र नहीं आती लेकिन टेस्ट लाइन नज़र आती है, जिसका मतलब यही है कि जो टेस्ट है वो इनवैलिड है और आपको दोबारा से टेस्ट करना होता है। फिर आगे जो कंडीशन है वो उन लोगों के लिए है जिनका टेस्ट तो पॉजिटिव है लेकिन उन्हें हल्की पिंक लाइन शो हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में आपको दोबारा से तीन दिन के बाद टेस्ट करना होता है। जो आपकी हल्की पिंक लाइन शो हो रही है वो डार्क हो जाएगी। तो आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.